जिद करते हुए विक्रमार्क वापस पेड़ के पास गए, शव को पेड़ के ऊपर से नीचे उतारा, अपने कंधे पर रखा और हमेशा की तरह चुपचाप कब्र की ओर चल दिए। तब शव में बेताला ने कहा, राजा, इस आधी रात के समय यदि आप मुझे इस भय से भरे कब्रिस्तान में देखेंगे तो आप कितने बहादुर हैं, यह देख लेंगे। हालाँकि कभी कभी बहुत अधिक दृढ़ता और साहस से अंत में कुछ हासिल नहीं हो सकता है। कुछ मामलों में असहाय और अक्षम लोगों को भी भाग्य देवता की कृपा प्राप्त हो सकती है। इसके प्रमाण के रूप में मैं आपको असाधारण सुंदरता की एक राजकुमारी की कहानी सुनाऊँगा, जिसने एक महिला की स्वाभाविक दया के साथ प्रसव पीड़ा को जाने बिना एक मूर्ख से शादी की। सुनो, उन्होंने जारी रखा। पहले कनकपुरी राज्य पर जयकेतन नामक राजा का शासन था। उनकी पुत्री चंद्ररेखा अत्यंत रूपवती है। वह शतरंज में अच्छी थी। चूँकि राजा जयकेतन शतरंज में बहुत प्रतिभाशाली थे, बचपन से ही अच्छे प्रशिक्षण के कारण चंद्ररेखा ने शतरंज में उत्कृष्ट प्रदर्शन किया। इसी बीच एक दिन चंद्ररेखा की शादी आ गई। उसने अपने पिता से कहा, पिताजी, मैं उस राजकुमार से विवाह करूँगी जिसने मुझे शतरंज में हराया था। जो राजकुमार मुझसे पहली बाजी हार गया, उसे सौ कोड़े मारने की सजा दी गई। यदि वह दूसरी बार हार जाता है तो उसे कुल देवता की शपथ लेनी चाहिए कि वह अपने जीवन में फिर कभी शादी के बारे में नहीं सोचेगा। साथ ही अगर वह तीसरी बार हारे तो उन्हें फांसी दे दी जाएगी। इसे इस तरह लागू करें, यह कहा। जयकेतन उसकी अजीब इच्छा से आश्चर्यचकित था। हालाँकि अपनी बेटी की जिद को जानते हुए उन्होंने उसके अनुरोध के अनुसार इशारा किया। कुछ राजकुमारों ने जगदेक सुंदरी चंद्ररेखा से विवाह करने के लिए शतरंज प्रतियोगिता में भाग लिया। वे सभी शतरंज में कुशल थे, लेकिन प्रतिभाशाली राजकुमारी के सामने उनका कोई मुकाबला नहीं था। प्रतियोगिता में भाग लेना और समय सीमा से पहले हार जाना आम बात है। स्वयंवर नियम के अनुसार उन्हें सौ कोड़े मारे गए और शर्म का बोझ लेकर वे अपने अपने राज्य में लौट आए। कोई भी दूसरी बार राजकुमारी से प्रतिस्पर्धा करने को तैयार नहीं था। इस बीच चारुशिला शहर पर शासन करने वाले सूर्यतेजा को इस अजीब स्वयंवरम समाचार के बारे में पता चला। वह अविवाहित है। इससे पहले उसने चारुला के माध्यम से राजकुमारी चंद्ररेखा के अद्भुत सौंदर्य के बारे में सुना था। सूर्यतेजा, जिन्हें तब तक शतरंज के खेल का बुनियादी ज्ञान भी नहीं था, ने शतरंज सीखने का फैसला किया। उन्होंने शतरंज प्रतियोगिताओं का आयोजन किया और प्रथम आने वाले विश्वनाथ से शतरंज की तकनीकें सीखीं। इस प्रकार सूर्यतेजा ने छह महीने तक शतरंज का कड़ा अभ्यास किया। एक दिन विश्वनाथ ने सूर्यतेजा से कहा, आपका प्रशिक्षण पूरा हो गया है, महाराज। मुझे एक विराम दे। उसने कहा, सूर्यतेजा ने उन्हें बहुमूल्य उपहार दिए और चंद्ररेखा के साथ शतरंज में प्रतिस्पर्धा करने के लिए कनकपुरी के लिए प्रस्थान किया। कुछ प्रमुख राजकर्मियों और चंद्ररेखा के माता पिता की उपस्थिति में शतरंज प्रतियोगिता शुरू हुई। सूर्य तेजा पहली बार चंद्ररेखा की सुंदरता देखकर दंग रह गए। ऐसा इसलिए है क्योंकि वह अपने किरदारों से कहीं अधिक सुंदर है। मुकाबला दिलचस्प बना हुआ है। ये दोनों शतरंज की बिसात पर मोहरे चला रहे हैं। सूर्यतेजा चाहे कितनी भी कुशलता से खेलें, चंद्ररेखा अमोघा की ताकत के सामने टिकने में असमर्थ हैं। दो घंटे बीत जाने के बाद सूर्यतेज ने राजा और चंद्ररेखा को पकड़ लिया। सभी ने खुशी मनाई और राजकुमारी को जीत की बधाई दी। जैसे ही दोनों शूरवीर कोड़े लेकर आगे आए, राजकुमारी ने सूर्य तेजके की ओर दया की दृष्टि से देखा। सभी ने सोचा कि सूर्यतेजा अपने राज्य के लिए प्रस्थान करेंगे, लेकिन सबकी उम्मीदों पर पानी फेरते हुए सूर्यतेजा दूसरी बार प्रतियोगिता में हिस्सा लेने के लिए तैयार हैं। यह देखकर उसने कहा, यदि राजकुमारी दूसरी बार इनसे हार जाए तो क्या नियम पालन करना होगा, जानती हो? कनकपुरी के मुख्यमंत्री आदित्य मल्लू ने सूर्यतेजा को चेतावनी दी कि उन्हें जाति देवता की शपथ लेनी चाहिए कि वह अपने जीवन में किसी अन्य महिला से शादी नहीं करेंगे। अगर आप यह शर्त नहीं लगाएंगे तो मैं दूसरी औरत से शादी नहीं कर सकता। आपकी संतुष्टि के लिए, जैसा कि आपने पूछा, मैं शपथ लेता हूं। सूर्यतेजा ने अपने जाति देवता भगवान शिव की शपथ ली। अब दूसरी बार प्रतियोगिता शुरू हुई है। इस बार सूर्यतेजा ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी और हर कदम फूंक फूंक कर रखना शुरू कर दिया। हालांकि चंद्ररेखा काली धरती पर टहलती हुई सी उभर रही है। सूर्यतेजा उसकी गति और कौशल से आश्चर्यचकित था। इसी बीच एक बार वह उसके मोहक रूप को देखकर विचलित हो गया और एक पल के लिए उसकी एकाग्रता भंग हो गई। जब वह मंत्री को मारना चाहता था तो उसने हाथी को मार डाला। उस स्तर पर यह एक महत्वपूर्ण गलती थी। और बस इतना ही, चंद्ररेखा ने सूर्य की किरणों को अद्भुत ऊंचाई से मात दी। एक बार फिर सभी ने जोरदार जयकारे लगाकर उनका स्वागत किया। अब सूर्यतेजा का चारुसिनगर के लिए प्रस्थान निश्चित था। हालांकि सूर्यतेजा तीसरी बार चुनाव लड़ने को तैयार हैं। उसकी जिद से हर कोई हैरान था। राजा जयकेतन आगे आए और सूर्य तेज के कंधे पर हाथ रखकर बोले, राजकुमार, आप युवा हैं, विज्ञान में पारंगत हैं और आपका भविष्य उज्जवल है। एक शासक के रूप में आपकी कई जिम्मेदारियां हैं। वह सब भूल जाओ और अपनी जान जोखिम में डालकर इस प्रतियोगिता में भाग मत लो। मेरा नाम सुनो और अपने राज्य वापस जाओ, हितावु ने कहा। सूर्य तेजा हंसे और बोले, आपकी सलाह के लिए धन्यवाद मेरे प्रिय। क्या बुजुर्ग भगवान हैं? इस बार मैं जीत सकता हूं, उन्होंने कहा। यह वार्तालाप सुन रही राजकुमारी सूर्यतेजा की दृढ़ता से आश्चर्यचकित रह गई। यह अभूतपूर्व लग रहा था कि वह एक बार फिर उसके साथ प्रतिस्पर्धा करने के लिए अपनी जान जोखिम में डाल देगा। उसने एक दो क्षण के लिए सूर्य तेज केशी की ओर देखा और राजा जयकेतन से कहा, पिताजी, मैं इस प्रतियोगिता में हार स्वीकार करता हूं।
उसने शर्म से सिर हिलाते हुए कहा। प्रतियोगिता देख रहे सभी लोग आश्चर्यचकित रह गए। राजकुमारी, जिसने सूर्य तेजा को दो बार आसानी से हरा दिया था, अब बिना चुनाव लड़े ही हार स्वीकार कर उन्हें असमंजस की स्थिति में छोड़ दिया। हालाँकि, राजा जयकेतन भ्रमित हो गए और उन्होंने कहा, मैंने सही समय पर सही निर्णय लिया है। उन्होंने अपनी बेटी को बधाई दी। बेतालू इस कहानी को बताता है, राजा, जब सूर्यतेजा पहली बार शतरंज का मैच हार गया तो उसे एहसास हुआ होगा कि उसका चंद्ररेखा से कोई मुकाबला नहीं है। तो क्या वापस जाकर दूसरी, तीसरी बार प्रतिस्पर्धा करना मूर्खता नहीं है? किसी महिला की स्वाभाविक दया यह बताने के लिए काफी थी कि वह तीसरी बार राजकुमारी प्रतियोगिता में शामिल हुए बिना ही हार गई थी। यदि नहीं तो सूर्य तेजा का जीवन संभव नहीं होता। साथ ही राजा जयकेतन की बेटी को सही समय पर सही निर्णय लेने के लिए बधाई देने का भी कोई प्रसंग नजर नहीं आता। यदि आप इन संदेहों का उत्तर जानते हैं और उन्हें नहीं बताते हैं तो आपका सिर फट जाएगा, उन्होंने कहा। विक्रमार्कु ने कहा, सूर्यतेजा इतना मूर्ख नहीं है कि जब वह पहली बाजी हार जाए तो उसे यह एहसास न हो कि शतरंज में उसका चंद्ररेखा से कोई मुकाबला नहीं है। हालाँकि यदि वह दूसरी या तीसरी बार उसके साथ प्रतिस्पर्धा करने के लिए तैयार है तो यह उसके प्रति उसके गहरे स्नेह को दर्शाता है। कुशाग्रबुद्धि चंद्ररेखा से इस तथ्य का पता लगाना कठिन नहीं है। दरअसल चंद्ररेखा की आत्ममुग्ध शतरंज प्रतियोगिता तो एक बहाना थी। तीन चरणों में तय हुई इस प्रतियोगिता में सूर्यतेजा अकेले थे जिन्होंने पहले दो चरणों को पार किया और तीसरे चरण के लिए अपनी जान जोखिम में डाल दी। चंद्ररेखा बिल्कुल ऐसा ही योग्य पति चाहती थी। यह महसूस करते हुए कि उसकी आशा टूट गई है, उसने समझदारी से काम लिया और खुद को हारा हुआ घोषित कर दिया। इसमें कोई दया की बात नहीं है। इसे महसूस करते हुए जयकेतन ने अपनी बेटी के फैसले की सराहना की। उन्होंने कहा, जब राजा इस प्रकार चुप हो गया तो बेताला शव के साथ गायब हो गया और जंगल में लौट आया। स्रोत राघवाराजू पट्टाभिरामराज द्वारा।